नमस्कार। Pradeshik समाचार दर्शन में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि श्रोताओं, आप जानते हैं 17 नवंबर को प्रदेश भर में विधानसभा निर्वाचन 2023 के लिए वोट डाले गए। सभी ईवीएम को अब स्ट्रांग रूम में रख दिया गया है। सीसीटीवी से सतत निगरानी की जा रही है और अब तैयारियां चल रही हैं तीन दिसंबर को होने वाली मतगणना की। आगरमालवा जिले की आगर और सुसनेर विधानसभा क्षेत्र के लिए भी पिछले दिनों शांतिपूर्ण मतदान संपन्न हुआ। इसके लिए प्रशासन द्वारा चाक चौबंद व्यवस्था की गई थी। इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं हमारे आगर मालवा संवाददाता।
आगर मालवा जिले की आगर एवं सुसनेर विधानसभा क्षेत्रों में गत दिनों हुए मतदान में जिले में पिचासी दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत मतदाताओं ने अपना मताधिकार का उपयोग किया, जिसमें सुसनेर विधानसभा क्षेत्र के पिचासी दशमलव दो छः प्रतिशत मतदान हुआ। इसमें सत्तासी दशमलव आठ तीन प्रतिशत पुरुष तथा बयासी दशमलव पाँच दो प्रतिशत महिलाएं शामिल है। इसी प्रकार आगर विधानसभा क्षेत्र में चौरासी दशमलव आठ चार प्रतिशत मतदान हुआ। इसमें सत्तासी दशमलव चार दो प्रतिशत पुरुष तथा बयासी दशमलव एक तीन प्रतिशत महिलाएं शामिल है। जिले में बनाए गए 611 मतदान केंद्रों पर सुबह सात बजे से शाम छः बजे तक जिले के महिला, पुरुष, युवा, बुजुर्ग और दिव्यांग मतदाताओं ने मतदान कर अपना कर्तव्य निभाया। निर्विघ्न एवं शांतिपूर्ण मतदान हेतु जिले में रिजर्व सहित छह सौ बहत्तर मतदान दलों में दो हज़ार छह सौ अट्ठासी मतदान कर्मी तैनात किए गए थे तथा शांतिपूर्ण मतदान संपन्न करवाने के लिए नौ सौ सत्तासी पुलिस एवं होमगार्ड बल, छह सौ बावन विशेष पुलिस अधिकारी, सत्तर एसएएफ तथा पाँच company central arms police force की तैनात की गई थी। इस बार जिले में मतदान संपन्न करवाने हेतु आगर मालवा जिले के अतिरिक्त उज्जैन से 600, रतलाम से 110, देवास से पंचानवे मतदान कर्मियों को शामिल किया गया था। विधानसभा निर्वाचन 2023 हेतु जिले की दोनों विधानसभा में 35 मतदान केंद्रों को केवल महिला मतदान कर्मियों द्वारा दो तथा दो मतदान केंद्रों को दिव्यांग मतदान कर्मियों द्वारा संचालित किया गया, जो आकर्षण का केंद्र रहे। साथ ही आदर्श मतदान केंद्रों के रूप में मतदान केंद्रों पर विशेष साज सजावट की गई थी। Pradeshik समाचार दर्शन के लिए आगर मालवा से मैं महेश शर्मा।
अनूपपुर जिले के तीनों विधानसभा कोतमा, पुष्पराजगढ़, अनूपपुर में छह सौ निन्यानवे मतदान केंद्रों में औसत उन्नासी दशमलव तीन एक प्रतिशत मतदान हुआ। अधिक जानकारी के साथ जुड़ गए हैं हमारे अनूपपुर संवाददाता।
विधानसभा चुनाव 2023 में के मतदान शांतिपूर्वक संपन्न हो चुका है। 17 नवंबर को डाले गए मतदान में अनूपपुर जिले के तीनों विधानसभा कोतमा, पुष्पराजगढ़ और अनूपपुर विधानसभा के छह सौ निन्यानवे मतदान केंद्रों में औसत उन्यासी दशमलव इकतीस प्रतिशत मतदान संपन्न हुआ, जिसमें सबसे ज़्यादा मतदान पुष्पराजगढ़ में अस्सी दशमलव सोलह प्रतिशत मतदाताओं ने मताधिकार का प्रयोग किया, तो वहीं सबसे कम मतदान एकमात्र सामान्य सीट कोतमा विधानसभा में अठहत्तर दशमलव बत्तीस प्रतिशत से अधिक मतदाताओं ने मताधिकार का प्रयोग किया। अनूपपुर विधानसभा सीट की बात की जाए तो यहाँ पर उन्यासी दशमलव उन्नीस प्रतिशत से अधिक मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। महिला मतदाताओं की बात करें तो इस बार वह कहीं आगे बढ़कर मताधिकार का प्रयोग करती देखी गई। महिला मतदाताओं की तुलना में पुरुष मतदाताओं ने मामूली अंतर से ही बढ़त बनाई है। पुरुष मतदाताओं ने उन्यासी दशमलव इक्यासी प्रतिशत मतदाता ने वोट डाले तो महिला मतदाता एक प्रतिशत कम अठहत्तर दशमलव इक्यासी प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। जिले के जतहरी थाना अंतर्गत धनगवा में एक मामूली विवाद को छोड़ दिया जाए तो पूरे जिले में मतदान शांतिपूर्वक संपन्न हुआ। जिला निर्वाचन अधिकारी आशीष वशिष्ठ के अनुसार मतदान के बाद सभी छह सौ निन्यानवे मतदान केंद्रों में के ईवीएम जिला मुख्यालय स्थित पॉलिटेक्निक महाविद्यालय स्थित कंट्रोल रूम के स्ट्रांग रूम में थ्री लेयर सुरक्षा चक्र में सुरक्षित रखी गई हैं। तीन दिसंबर को यही जिले के तीनों विधानसभा कोतमा, अनूपपुर, पुष्पराजगढ़ के इकतीस प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला मतगणना के बाद होगा। मतगणना स्थल में रखी गई ईवीएम की सुरक्षा की व्यापक व्यवस्था की गई है। प्रशासन मतगणना की तैयारियों में लगा हुआ है। राजनीतिक दलों के साथ पूरी पारदर्शिता के साथ मतगणना स्थल में व्यवस्था की जा रही है। Pradeshik samachar darshan के लिए अनूपपुर से मैं अजीत मिश्रा।
17 नवंबर को मतदान के बाद अब मतगणना की तैयारी सभी जिलों में की जा रही है। अशोकनगर में ईवीएम मशीनों की सुरक्षा की विशेष व्यवस्था की गई है। और ब्यौरा हमारे अशोकनगर संवाददाता से।
अशोकनगर जिले में विधानसभा चुनाव के बाद अब मतदाताओं की निगाहें मतगणना पर लगी हुई हैं। अशोकनगर जिले की तीनों विधानसभा अशोकनगर, मुंगावली, चंदेरी में 17 नवंबर को 778 मतदान केंद्रों पर मतदान हुआ था। मतदाताओं में उत्साह अधिक देखा गया। इस निर्वाचन में जिले में उन्यासी प्रतिशत मतदान हुआ, जो पिछले वर्ष की तुलना में चार दशमलव चौदह प्रतिशत अधिक है। सैंतीस प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम मशीन में कैद हो गई। उनके भाग्य का फैसला तीन दिसंबर को मतगणना में होगा। ईवीएम मशीन की सुरक्षा के लिए जिला प्रशासन द्वारा पुख्ता इंतजामात किए गए हैं। गुना रोड स्थित शासकीय विधि महाविद्यालय में स्ट्रांग रूम बनाया गया है। स्ट्रांग रूम की सुरक्षा थ्री लेयर सिक्योरिटी से की जा रही है। ईवीएम की सुरक्षा के लिए प्रथम लेयर में सीआरपीएफ के जवान तैनात हैं। इसके बाद दूसरी लेयर में एसएएफ ने मोर्चा संभाल रखा है। तीसरी और आखिरी बाहरी लेयर में जिला पुलिस बल मुस्तैद है। तीनों लेयर को पार करने जाने की किसी को अनुमति नहीं है। 24 घंटे जवान अपनी सेवाएं दे रहे हैं। पारदर्शिता को लेकर ईवीएम मशीन की लाइव स्थिति सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से दिखाई जा रही है। स्ट्रांग रूम के बाहर लाइव स्क्रीन लगाई गई है। वहीं जिला निर्वाचन अधिकारी को भी प्रतिदिन स्ट्रांग रूम की विजिट करना अनिवार्य किया गया है। जाहिर है निर्वाचन आयोग की ईवीएम मशीनों की सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात प्रत्याशियों को संतुष्ट करेंगे। अशोकनगर से Pradeshik samachar darshan के लिए डॉक्टर नीरज शुक्ला की रिपोर्ट।
विदिशा जिले में मतगणना को लेकर क्या तैयारियां चल रही हैं, बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
विदिशा जिले में सभी पाँचों विधानसभा क्षेत्र में पूरी तरह शांति, सुरक्षा और निर्भीकता के साथ मतदान होने के बाद जिले के सभी पाँचों विधानसभा क्षेत्र में 1338 मतदान केंद्रों पर भेजे गए दलों से विदिशा जिले के जाफरखेड़ी स्थित शासकीय आदर्श महाविद्यालय में सामान्य प्रेक्षक तन्मय चक्रवर्ती, विल्फ्रेड नागसेज तथा सुक्तिशता भट्टाचार्य एवं कलेक्टर तथा जिला निर्वाचन अधिकारी उमा शंकर भार्गव के द्वारा विभिन्न राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में कड़ी सुरक्षा के बीच स्ट्रांग रूम में ईवीएम मशीनें जमा कराने के बाद परिसर को पूरी तरह सील किया गया है। पुलिस अधीक्षक दीपक शुक्ला ने बताया कि स्ट्रांग रूम की निरंतर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम हेतु पुलिस बल का त्रिस्तरीय सुरक्षा चक्र बनाया गया है, जहां पर सशस्त्र सुरक्षा बल तैनात हैं। इसके साथ ही सीसीटीवी कैमरा से भी स्ट्रांग रूम की निगरानी की जा रही है, जिसका सीधा प्रसारण स्ट्रांग रूम के बाहर लगाई गई टेलीविजन स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। वहीं 3 दिसंबर को होने वाली मतगणना हेतु फर्नीचर, उद्घोषणा हेतु ध्वनि विस्तारक यंत्र सहित सुरक्षा के अनेक जरूरी प्रबंध किए जा रहे हैं। Pradeshik samachar darshan के लिए विदिशा से वेद प्रकाश शर्मा।
सीधी जिले के विधानसभा क्षेत्र चुरहट, सीधी, सिहावल और धौनी में सत्तर दशमलव आठ नौ फीसदी मतदान हुआ। विस्तृत ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
बात करें महिला व पुरुषों के अलग अलग रेशियो की, तो महिला मतदाताओं के वोटिंग परसेंटेज में इजाफा देखा जा रहा है। महिला मतदाताओं ने जहाँ पचहत्तर दशमलव बयालीस फीसदी तो वहीं छाछठ दशमलव अड़सठ फीसदी पुरुष मतदाताओं ने मताधिकार का प्रयोग किया है।
विधानसभा निर्वाचन को सफलतापूर्वक संपन्न कराकर वापसी कर मतदान दलों को कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी साकेत मालवी, पुलिस अधीक्षक डॉक्टर रविंद्र वर्मा तथा सीओ जिला पंचायत राहुल नामदेव धोटे द्वारा तिलक लगाकर व पुष्पमाला भेंट कर स्वागत किया गया है। प्रदेश के अन्य जिलों की तरह सीधी में भी 3 दिसंबर को मतों की गणना कराई जाएगी। जिले के उप जिला निर्वाचन अधिकारी अपर कलेक्टर राजेश शाही ने बताया है कि आज से मतगणना संबंधित तैयारियों को लेकर हम सब अग्रसर हैं। मतगणना कर्मियों को प्रशिक्षित करने का काम किया जा रहा है। जिले के विधानसभा क्षेत्र चुरहट, सीधी, सिहावल सहित धौहनी की मतगणना स्थानीय संजय गांधी कॉलेज सीधी में कराई जाएगी। अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों की मतगणना दो दो कमरों में संपन्न कराई जाएगी, कारण कि गणना केंद्र के कमरों का क्षेत्रफल छोटा है। इस नाते चौदह गणना टेबल के साथ साथ एआरओ सहित सत्रह सत्रह टेबल लगाई जाएँगी, ताकि गणना के दौरान गणना कर्मियों को कोई असुविधा का सामना न करना पड़े। गणना केंद्र को चौतरफा सीज कर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। गणना केंद्र के अंदर आंगन में प्रेक्षकों व जिला निर्वाचन अधिकारी सहित अन्य प्रशासनिक अधिकारियों की बैठने की समुचित व्यवस्था रहेगी। Pradeshik समाचार दर्शन के लिए सीधी से मैं सचेंद्र मिश्र।
टीकमगढ़ जिले में विधानसभा चुनाव के लिए मतदान निष्पक्ष और शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हो गया। मतदान के प्रति मतदाताओं का अच्छा खासा उत्साह देखा गया। अधिक ब्यौरा हमारे टीकमगढ़ संवाददाता से।
जिले की तीनों विधानसभा क्षेत्र में सतहत्तर प्रतिशत मतदान हुआ। इसमें टीकमगढ़ विधानसभा क्षेत्र में अठहत्तर दशमलव तिरसठ प्रतिशत, जतारा विधानसभा क्षेत्र में पचहत्तर दशमलव बत्तीस प्रतिशत और खरगापुर विधानसभा क्षेत्र में पचहत्तर दशमलव चौदह प्रतिशत मतदान हुआ। इसके अलावा जिले में चिन्हित चार सौ तेईस बुजुर्ग और दिव्यांग मतदाताओं के लिए गठित किए गए बत्तीस मतदान दलों ने उनके घर पहुंचकर पूरी गोपनीयता और सुरक्षा के साथ मतदान प्रक्रिया को संपन्न कराया। इस दौरान बुजुर्ग और दिव्यांग मतदाता घर पर ही मतदान कर बेहद खुश नजर आए और उन्होंने निर्वाचन आयोग को धन्यवाद देते हुए कहा कि यह एक अच्छी पहल है। जिले के तीनों विधानसभा क्षेत्र के छह लाख छियानवे हजार आठ सौ नौ मतदाताओं के लिए आठ सौ आठ मतदान केंद्र बनाए गए थे। इन मतदान केंद्रों को पचासी सेक्टर में विभाजित किया गया था, जहां सभी सेक्टर ऑफिसर ने अपने अपने सेक्टर में शांतिपूर्वक मतदान संपन्न कराया। चुनाव के दौरान सुरक्षा को लेकर जिले भर में चार हजार बत्तीस सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए थे। बहरहाल टीकमगढ़ जिले की तीनों विधानसभा क्षेत्र टीकमगढ़, खरगापुर और जतारा विधानसभा सीट के कुल तिरपन उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला ईवीएम मशीनों में बंद हो गया, जो तीन दिसंबर को मतगणना के बाद जनता के सामने आएगा। Pradeshik समाचार दर्शन के लिए टीकमगढ़ से भवन जैन।
Pradeshik समाचार दर्शन के आज के अंक में बस इतना ही। अगले सोमवार फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।
आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बनर्जी, प्रस्तुति Pradeshik समाचार एकांश, भोपाल।